तो लेक्चर नंबर ट्वेंटी फाइव है, यहाँ पे हम लोग meter bridge पढ़ेंगे। तो बहुत ही छोटा टॉपिक है। तो meter bridge में एक वन मीटर लेंथ का वायर लेंगे, ये वन मीटर का है, तो सौ सेंटीमीटर लंबा एक वायर है जिसका जो यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन एरिया का है और सब जगह सेम मटेरियल से ही बना हुआ है, ठीक है। मतलब ये पूरा का पूरा मान लो एल्यूमिनियम से बना हुआ है और यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है, ठीक है। तो अगर यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन का वायर है तो आपको पता है कि इसका भी resistance of any portion proportional to length of that portion होगा, है ना, क्योंकि रेजिस्टेंस निकालने के लिए आप क्या करोगे, रो एल बाई ए करोगे। क्रॉस सेक्शन एरिया यूनिफॉर्म है और हर जगह अगर रेजिस्टिविटी भी सेम है तो रेजिस्टेंस प्रोपोर्शनल टू लेंथ हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि rho and A are same at all points, ठीक है। तो resistance of any segment is proportional to length of that segment, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे ध्यान दो इस चीज़ पे कि अगर मैं इसका एक एंड को एक नॉन रेजिस्टेंस आर से कनेक्ट करूँ और दूसरे एंड को एक अननोन रेजिस्टेंस, मतलब दूसरा एंड क्या बोल रहा हूँ, एक अननोन रेजिस्टेंस एक्स है यहाँ पे, और यहाँ पे एक गैल्वेनोमीटर लगा के मैं नल पॉइंट यहाँ पे खोजूँ, ठीक है, और ये नल पॉइंट मिल गया मुझे, मतलब करंट थ्रू गैल्वेनोमीटर कितना है, ज़ीरो है। तो ऑफ कोर्स बैटरी वगैरह कनेक्ट कर देते हैं। तो अगर इसमें करंट ज़ीरो होगा, ठीक है, और सच that ये पॉइंट जो है एक्स डिस्टेंस दूर है, तो ये एक्स सेंटीमीटर है, तो क्योंकि ये सौ सेंटीमीटर लंबा वायर था तो ये कितना हो जाएगा, hundred minus x centimetre, all right, ठीक है। तो अभी देखने में जितना भी कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है, आपको पता ही है, अगर ये वाले पार्ट में कोई करंट नहीं है, ये तो बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज है, ठीक है। देखो यहाँ एक रेजिस्टेंस, यहाँ एक रेजिस्टेंस, ये भले प्लेन वायर जैसा दिख रहा है, तो रेजिस्टेंस ना, ये प्लेन वायर और ये प्लेन वायर में फ़र्क है, ठीक है। इसको अगर आपको फ़र्क नहीं दिख रहा तो इसको थोड़ा थिक बनाते हैं, जैसे गैल्वेनो पोटेंशियोमीटर में बना रहे थे ना, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे अगर इस वाले पार्ट का रेजिस्टेंस आर वन, इस वाले पार्ट का are to है, तो R X R one R two, और ये आपका गैल्वेनोमीटर तो नल पॉइंट से कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ से करंट आ रहा है, यहाँ से निकल रहा है, और ये पांच रेजिस्टेंस का ऐसा कनेक्शन जिसको व्हीटस्टोन ब्रिज बोलते हैं उसके थ्रू पास हो रहा है, ठीक है। अब जो ब्रिज वाला पार्ट है ये <clears throat> इसमें करंट का जीरो है, तो आपको पता है R by R one equal to X by R two होगा, या R by X this by this equal to this by this, और R one by R two तो आप निकाल सकते हो ना, इस पार्ट का रेजिस्टेंस आर वन, इस पार्ट का आर टू है, और रेजिस्टेंस प्रोपोर्शनल टू लेंथ होता है, है ना। ऐसे वायर के लिए जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया और रेजिस्टिविटी सेम है हर पॉइंट पे, तो उस वायर के लिए रेजिस्टेंस प्रोपोर्शनल टू लेंथ होता है। तो आर वन इस पार्ट का रेजिस्टेंस डिवाइडेड बाय इस पार्ट का रेजिस्टेंस हो जाएगा इस पार्ट का लेंथ डिवाइडेड बाय इस पार्ट का लेंथ, तो हो जाएगा x divided by hundred minus x, ठीक है। अब एक्स कैपिटल एक्स और स्मॉल एक्स से कंफ्यूज मत होना, कैपिटल एक्स जो है रेजिस्टेंस है, अननोन रेजिस्टेंस, स्मॉल एक्स जो है लेंथ है ना। अब उससे प्रॉब्लम हो रहा है तो एल भी ले सकते हो आप। तो कैपिटल एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, R into hundred minus x by x, ठीक है। तो ये अननोन रेजिस्टेंस हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है, R into hundred minus x divided by x करके, ठीक है। तो अननोन रेजिस्टेंस निकालना है तो बाकी चार नोन होने चाहिए। बेसिकली आपको पता है this by this equal to this by this होता है, तो एक दो तीन चार रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो एक अननोन है तो बाकी तीन नोन होना पड़ेगा, तभी आप निकाल पाओगे, है ना। अब यहाँ पे एग्जैक्टली हमें इसका और इसका रेजिस्टेंस नहीं पता, लेकिन ये वायर इतना स्पेशल है कि इन दोनों का रेजिस्टेंस का रेशियो इन दोनों के लेंथ के रेशियो के बराबर होगा। Wire uniform cross section area और सेम रेजिस्टिविटी का है एट एवरी पॉइंट, ठीक है। तो इसको बोलते हैं metre bridge. It is use to find the find an unknown resistance, ठीक है। तो इस वायर का लेंथ कितना है, एक मीटर है, सौ सेंटीमीटर है, यानी इसलिए इसका नाम पड़ा है meter bridge. ओके, ब्रिज तो है यहाँ भी, देखो ब्रिज है, ऊपर वाला पार्ट नीचे वाला पार्ट से ऐसे ब्रिज के थ्रू कनेक्टेड है, है ना। लेकिन इस पार्ट का लेंथ हंड्रेड सेंटीमीटर है तो meter bridge करके इसको बोला जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कलर कोडिंग के बारे में पढ़ेंगे।
आप कुछ भूल रहे हो।
ईमानदारी से बताना, करना है नहीं करना?
करना है, करना है।
तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?